आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ नमस्कार दोस्तों डाउटनेट में आपका स्वागत है हमारा दियागे प्रेशन है उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार दो च्यार खड़े इस पांक्ती में कौन सा अलंकार है हमें इसमें च्यार विकलप दे रखे हैं जिसमें से विकलप पहला है हमें इसमें ये बताना है जो हमें पंक्ती दी गई है उसमें कौन सा अलंकार है तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि अलंकार किसे कहते हैं अलंकार सब्द का अर्थ है वह वस्तू जो सुन्दर बनाए या सुन्दर बनाने का साधन हो साधारण बोलचार में अभूशन को अलंकार कहते हैं जिस प्रकार अभूशन धारण करने से नारी के सरीर की शोभा बड़ जाती है उसी प्रकार अलंकार के प्रियोग से कविता की सोभा बड़ती है तो जो हमारी इस प्रकार में अलंकार है वो है प्रतीप जो हमें विकलप दो में दे रखा है अब हम देख लेते हैं कि प्रतीप अलंकार प्रतीप का अर्थ है उल्टा अर्थार्थ जहां पर परसिद उपमान को उप में बना दिया जय वहां प्रतीप अलंकार होगा जैसे वाक्ये में इस परस्ट है कि परसिद उपमान देवदार को उप में तथा उप में तपस्वी को उपमान मान कर वर्नन किया गया है कि जो हमें पंक्ति दे रखी है कि उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार जो चियार खड़े तो जो इसमें तपस्वी सबग दे रखा है ये उपमे है लेकिन इसको उपमान मान रखा है और जो देवदार है वो उपमान है उसे उपमे मान कर इसमें वर्नन किया गया है दे रखा है, धन्यवाद.